मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे सेट करें।
Hi everyone, welcome to my channel. आज हम cotton yarn का जो Shade Variation के बारे में बात करने जा रहे हैं। और ये चीज़ पढ़ाने से पहले मैं को एक आप लोग को रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरा चैनल का आप लोग मेंबरशिप लीजिए और मेंबरशिप से आप लोग को बहुत फ़ायदा रहेगा। और मेंबरशिप लेने से ये चैनल अपन ज़्यादा दिन अपन मतलब कंटिन्यू कर पाएंगे। उसमें मतलब आप भी मेंबरशिप लीजिए, आपके दोस्त लोग को भी बोलिए, ताकि ये चैनल अपन को सक्सेसफुल करना है। और जैसे कि आप लोग को बताया था अपना 2023 का टारगेट 15,000 तक सब्सक्राइबर करना, और उसमें मैं तो लगा रहूँगा। आप लोग भी इसको अपने पास जो भी मतलब है, व्हाट्सअप है, इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, अपना दोस्त लोग से, कलीग से, या अपना सीनियर जूनियर जो भी है आप लोग का लिंक में इसको प्लीज़ इसको फॉरवर्ड कीजिए, ताकि इसका व्यूज वगैरह बढ़ते रहे और सब्सक्राइबर भी बढ़ते रहे। और वो Shade Variation के बारे में बताने से पहले देखिए, सबसे पहले ये एक कोन है। कोन में देखो, ये जैसे सफ़ेद कलर देख रहे हो, ये ओरिजिनल कलर, ये धागे का कलर है। और ये जो एक काला कलर का, एक जैसे थोड़ा हल्का काला कलर का है, ये एक अलग टाइप का मटेरियल इसमें मतलब आ गया, Shade Variation बोलते हैं इसको। और इस पर देखो एक जो लाल कलर का गोल लगा है ना, ये भी एक अलग टाइप का माल है। और ये जो माल सब काला कलर का लिखा ना, ये होता है Shade Variation, मतलब मिक्सिंग में या कहीं प्रोसेस में गड़बड़ी है। और ये जो रिंग जैसा है ना, एक लाइन जैसा दिख रहा है, वो एक आध बॉबिन कभी कभी गलती से autoconer में गलत डल जाता या ringframe में गलत डल जाता, अलग क्वालिटी का माल लेकिन बॉबिन सेम हो जाता है, उस चीज़ में ऐसे रिंग जैसा आ जाता है। और ये चीज़ तो अवॉइड है, मतलब इसको रिवाइंडिंग करके हटा सकते हो, लेकिन इस तरह का डिफरेंस आएगा ना कौन कलर में, ये पूरा सफ़ेद देखो, ये पूरा ब्लैकिश है, तो ये जो चीज़ आएगा इसको मेजर फॉल्ट बोलते हैं। कौन वेरिएशन जो फॉल्ट होता है मेजर फॉल्ट बोलते हैं। और ये फॉल्ट किसी भी तरह मिल में नहीं होना चाहिए। अगर इस तरह रहेगा ना, ऐसे ही थोड़ा काला स्पॉट वाला धागा आएगा, सफ़ेद आएगा, तो ये Shade Variation अगर रहेगा, जब ये आपको खाली आंख में हो सकता है नहीं दिखेगा, यूवी लाइट में अल्ट्रा वायलेट जो लाइट है उसमें क्लियर दिखेगा। और ये जब अपना डाई होगा, डाई होगा तो ये जो सफ़ेद वाला एरिया देख रहे हो ये डाई पिकअप अलग रहेगा और ये जो काला वाला दिख रहा हो इसका डाई पिकअप अलग रहेगा। जब आपके कपड़ा बनेगा, जैसे आपके वार्प पे दिया या वेफ्ट पे दिया, ये कपड़ा बनेगा तो कपड़ा के अंदर पैची डाइंग होगा। मतलब समझ लो आपने ये पूरा कोन है ना, आपने लाल कलर डाई किया एग्जाम्पल, तो लाल कलर में भी ये अलग प्रकार का लाल दिखेगा, ये अलग प्रकार का लाल दिखेगा। तो ऐसे केस में क्या होता है, तो ऐसे केस में आप इसको मतलब भेज नहीं सकते हो, मतलब पार्टी को दे नहीं सकते हो, पार्टी बहुत बड़ा क्लेम कर देगा। और वो क्लेम करने से क्या होता है, आपको कंपनसेशन देना पड़ेगा, कंपनी का नाम खराब होगा। तो उससे अच्छा ऐसे माल बनाए नहीं, ऐसे माल बनाएंगे तब दिक्कत जाएगा। तो ऐसे माल बनाने नहीं बनाने का क्या क्या उसका मैं आपको बता दूं ऑब्जेक्टिव और एक्शन प्लान क्या लेंगे, तब ऐसे माल बनेगा नहीं। और ऐसे माल बनता है तो दिक्कत जाता है सबको। तो सबसे पहले देखिए objectives and action plan, shade variation अपन कैसे इसको अपन अवॉइड करेंगे, मतलब ना कि बराबर रहे, जैसे कभी कंप्लेन ना आए। सबसे पहले होता है टू अवॉइड डाइंग वेरिएशन। ये जो डाइंग वेरिएशन अवॉइड करने के लिए ये बहुत ज़रूरी है। अच्छा, Shade variation कहाँ नहीं देखते मालूम है आपको, एग्जाम्पल बताता हूँ। समझ लो आपकी टायर कार्ड में धागा दे रहे हो, cotton yarn टायर कार्ड में दे रहे हो, तो वो टायर के अंदर रहेगा, उसमें Shade variation आएगा, कोई दिक्कत नहीं। कोई कोई बोलता है कि अपन मतलब रफ यूज के लिए, मतलब दरी बना रहा है या बेडशीट बना रहा है, उसमें कलर ही नहीं करना, ग्रे कलर ही रखना, तो ऐसे केस में चल जाता है, मतलब रफ यूज के लिए ठीक है। या टायर कार्ड है ऐसे ही, या आपकी जो फायर पाइप बनता है, होस पाइप बनता है, वो धागा, उसमें भी Shade variation रहेगा, कोई इतना दिक्कत नहीं है। लेकिन जो गारमेंट वगैरह में चाहिए उसमें तो ऐसे चाहिए नहीं। तो टू अवॉइड डाइंग वेरिएशन सबसे पहले देखें सिलेक्ट cotton आइडेंटिकल प्रॉपर्टीज। बोले cotton जो सिलेक्ट करोगे सबसे पहले वो आइडेंटिकल प्रॉपर्टी होना चाहिए, मतलब हर चीज़ में आपने बिल्कुल एक जैसा, मतलब ज़्यादा डिफरेंस वाला नहीं होना चाहिए। समझ लो आपने माइक लिया 3.8 का लिया और कोई 5 का ले लिया, ऐसे नहीं लेना। या RD value कोई 74 का लिया, कोई 60 का भी डाल दिया, ऐसे कभी नहीं करना। आइडेंटिकल मतलब बिल्कुल वैल्यू जो होता है क्लोज, पूरा क्लोजर क्लोजर रहे, तब इसको हम मानेंगे सिलेक्शन बढ़िया रहा करके। और देखो mixing lay down homogeneous, homogeneous क्या होता है, मिक्सिंग ले डाउन जब लगाएंगे, जैसे आपकी समझ लो ये मेरा एक ले डाउन वाला वीडियो देखना आप, ये जैसे आपने मिक्सिंग ले डाउन है, ठीक है, यहाँ पे जैसे आपने 40 44 बेल जो भी है इस पर लगा, लगाया लोग क्या करेगा, ये जो लॉट जैसे समझ लो 8 लॉट आपने यूज़ किया, एग्जाम्पल बोल रहा हूँ, 8 लॉट यूज़ किया तो 8 लॉट बराबर सीक्वेंस में डालना। समझ लो यहाँ पे 1 नंबर लॉट डाला तो यहाँ 1 नंबर डाला, इधर 1 नंबर, फिर 2 डाला, इसमें 2 डाला, इसमें 2 डाला, फिर 3 नंबर लॉट डाला, 3 नंबर लॉट डाला, मतलब सीक्वेंस में बांट के देना। एक ऐसा ना हो कि 1 नंबर लॉट एक साइड में 4 डाल दिया, फिर 3 नंबर लॉट बीच में पूरा डाल दिया, ऐसे नहीं करना, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन करके डालना। और सबसे बड़ी चीज़ है इसमें जो वेस्ट का पकेट रहता है ना, वो पकेट भी बराबर इंटरवल में रखना और लूज वेस्ट बिल्कुल नहीं रखना। ये मिक्सिंग ले डाउन परफेक्ट रखना, होमोजेनियस एंड सॉफ्ट वेस्ट ये भी इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड, ठीक है, तो ये होना चाहिए। अच्छा, ये स्टॉक मिक्सिंग कट वर्टिकली, कभी कभी देखना अब पुराना मिल है, बेल प्रकार तो है नहीं, तो मिक्सिंग क्या करते हैं कि रूम पे मिक्सिंग मतलब स्टॉक करते हैं, मतलब इसको लेयर वाइज जमा करते हैं, हर क्वालिटी का मिला मिला कर डालते हैं, सॉफ्ट वेस्ट डालते हैं। उस केस में क्या करेगा तो वर्टिकल कटिंग करके मटेरियल लेना। ऐसे समझ लो ये स्टॉक मिक्सिंग है, ये मिक्सिंग का स्टॉक है, यहाँ से ऐसे ऐसे करके काट काट के लेना, ऐसे ऐसे करके, मतलब जैसे अपना बच्चे का जन्मदिन में केक काटते ना, ऐसे नीचे तक ऐसे काट के फिर इसको मिला मिला के लेना, तब जाके इसको जो cotton प्रॉपर्टी में थोड़ा बहुत डिफरेंस है ना, वो कवर हो जाएगा, मतलब बराबर मिक्सअप हो जाएगा। Unimix must always online, ये भी इम्पोर्टेंट चीज़ है। यूनिमिक्स जो होता है वो हमेशा लाइन में रखने की कोशिश करिए। अगर यूनिमिक्स बाईपास करोगी तब जाके वो बराबर मिक्सअप नहीं होता cotton, और वो हल्का क्वालिटी अच्छा क्वालिटी सब मिला जुला होना चाहिए, वो नहीं होता। कभी हल्का चला जाएगा, कभी भारी क्वालिटी चला जाएगा, तो वो इसमें दिक्कत जाता है। यूनिमिक्स हमेशा लाइन में लेना। देखो plus B value range not more than plus minus 0.8, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है, ये वाला ध्यान रखना। जो प्लस बी वैल्यू है इसके बारे में बता दूँ। प्लस बी वैल्यू जो होता है, जैसे क्रॉप अपने शुरुआत हुआ फर्स्ट क्रॉप, ठीक है, फर्स्ट क्रॉप समझ लो प्लस जो बी प्लस वैल्यू जो हुआ, बी प्लस वैल्यू समझ लो 6 से 7 तक आया, ठीक है। उसके बाद <clears throat> दूसरी बार जो क्रॉपिंग करेंगे, सेकंड क्रॉप आएगा, इस पर आपकी बी प्लस वैल्यू आएगा कितना, ये आ जाएगा 8 से 9.5 तक 10 तक आ जाएगा, ठीक है। वो जब थर्ड क्रॉप आ जाएगा B plus value 11 and above, 11 12 ऐसे आ जाएगा। तो ये क्या होता है देखो, जब बी प्लस वैल्यू 6 से 7, इनिशियली जब cotton पहला क्रॉप निकालते हैं ना, 6 से 7 तक बी प्लस वैल्यू रहता है, बिल्कुल cotton वाइटिश रहता है, मतलब सफ़ेद सफ़ेद रहता है। वो सेकंड क्रॉप जो आएगा ये बी प्लस वैल्यू 8 से 9.5 मैक्सिमम 10 तक आएगा। ये होता है मतलब बहुत बढ़िया। ये cotton जो होता है एक्सपोर्ट के लिए इसी को यूज करते, क्योंकि 6 से 7% जो 7 जो बी प्लस वैल्यू रहेगा ना, cotton ज़्यादा दिन नहीं आता है, वो उसके बाद तुरंत चेंज हो जाएगा सेकंड क्रॉप में। वो थर्ड क्रॉप हो जाएगा जो बिल्कुल पीला पीला cotton आ जाएगा। वो cotton भी देखो, तीनों वेराइटी cotton कभी मिक्स करके मिक्सिंग नहीं लगता। समझ लो ये वाला मिक्सिंग लग रहा है ना, इसमें ये वाला बेल नहीं डाल सकते हो, या ये वाला लग रहा है तो ये वाला भी नहीं डाल सकते हो। वो इसका यही दिक्कत है, जब भी प्लस वैल्यू अलग अलग रहेगा तो डाई पिकअप अलग अलग रहेगा। तो इसमें देखिए प्लस माइनस 0.8 मतलब क्या बोल रहा हूँ, जैसे कि आप मिक्सिंग लगा है cotton में, आपकी बी प्लस वैल्यू समझ लो आपकी 9.5 एवरेज है, ठीक है। बी प्लस वैल्यू का एवरेज वैल्यू कितना 9.5। तो इस पर क्या होगा देखो, 9.5 होगा ना, तो ये 10.2 से 8.7, 8.7 से 10.2 कितना हो गया, 1.3 हो गया, 10, 1.5, हाँ ये रहेगा वैल्यू, ये प्लस माइनस 0.8 तक रहेगा। मतलब 1.5 पॉइंट तक अंदर रहना चाहिए। मतलब 8.7 से लिया तो 10.2 तक आपकी वैल्यू डालोगी तब वो कोई Shade Variation का दिक्कत नहीं रहेगा। और इसमें अगर आपके अंतर रहेगा तो एवरेज रहा 9.5। आपको एक एग्जांपल बोलता हूँ, इसके लिए हम लोग एक बार एक मिल में क्या किए थे, मतलब इंडिया cotton मिलांज का चल रहा था, तो इंडियन cotton के साथ हम लोग ऑस्ट्रेलियन cotton मंगाए थे।
जैसे ऑस्ट्रेलियन cotton होता है ना, वो बिल्कुल वाइट कलर जैसा, पॉलिस्टर जैसा कलर रहता है, उसका RD value भी अलग रहता है। अपना इंडियन cotton 74-75 है, उसका 80 तक रहता है, 80-82 तक, पॉलिस्टर जैसा लस्चर ऐसे पूरा। तो ऐसे cotton अपन मंगा लिए, जब सैम्पलिंग किए ना, मिलांज का धागा पड़ा है, तो इंडियन cotton का डाई पिकअप, उसका डाई पिकअप बिल्कुल अलग रहा। तो वो जो बेल मंगाए थे इसको हमको सस्ता रेट में बाहर बेचना पड़ा। और उसका एक ही इलाज है, देखो अगर आपकी इंडियन cotton यूज कर रहे हो, उसके साथ बांग्लादेश cotton, पाकिस्तान cotton ये सब मर्ज कर सकते हो, लेकिन कभी भी ऑस्ट्रेलियन cotton, इजिप्टियन cotton या सी आइलैंड cotton या अफ्रीकन cotton, ये सब बिल्कुल मर्ज नहीं करना है। मर्ज करोगे तो आपका शेड वेरिएशन तो पक्का आ रहा है, तो ये रिस्क कभी नहीं लेना। इसीलिए अपना देखो जो आपको 3 क्रॉप की बात बताया ना, फर्स्ट सेकंड थर्ड, इसीलिए हम जब नया क्रॉप आता है ना लॉट चेंज करते हैं, क्योंकि पुराना cotton जो चलता है 11 11.5 B+ value चलता है, नया वाला आएगा 6 7 7.5 का, तो वो वाला cotton एक cotton मिक्स हो जाएगा बिल्कुल। वो जैसे बोलते हैं ना मिट्टी का तेल डाल दिया खीर में, ऐसे ही हो जाएगा, पूरा ख़राब हो जाएगा। तो ऐसे कभी नहीं करना। ये B+ value है, मेजर रोल रहता है Shade Variation का, ये बिल्कुल ध्यान रखने का, वो गड़बड़ ना हो। और randomization in carding unilap comber drop है, समझ लो आपने मिक्सिंग भी बढ़िया लगा, ले डाउन बढ़िया लगा, वेस्ट भी यूनिफॉर्मली स्प्रेड किया, और आपने मतलब सब कुछ ठीक किया, यूनिमिक्स भी लाइन में लिया, फिर भी Shade Variation हो सकता है। उसका अवॉइड करने के लिए क्या होता है, carding के डिब्बा नंबर से डालो, जब ब्रेकर में लगाओ उसे सीक्वेंस में लगाओ, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन रहे। रैंडमाइजेशन का एक मेरा एक वीडियो है, देखना आप, उसमें रैंडमाइजेशन का बेनिफिट है हर जगह का, carding में है, यूनिलैब में है। यूनिलैब पे समझ लो 24 डिब्बा लगा तो कौन सा डिब्बा कार्ड की कैपेसिटी का हिसाब से कितना डिब्बा कौन सा कार्ड का लगेगा, वो स्टिकर लगा के लगाने का, ब्रेकर में ऐसे लगाने का, फिर ब्रेकर का माल निकलेगा ए साइड बी साइड, वो स्टिकर लगा के फिर उसी हिसाब से फिनिशर से लगाना। और कुंबर का डिब्बा भी डब्बा नंबर से लगा, उसको फिर जब RSB में चलाओगे इसको भी रैंडमाइजेशन से चलाओ। रैंडमाइजेशन ये अल्टीमेट एक है, मतलब लास्ट चांस है अपना करेक्शन करने का Shade Variation. अगर इसमें चूक हो गया तो फिर आपकी Shade Variation होना ही होना है। उसके बाद देखो Too much mic difference must not taken in one mixing. ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। मिक्सिंग जब लेते हो माइक का भी ज़्यादा डिफरेंस वाला नहीं लेना। देखो फाइबर लेंथ है, स्ट्रेंथ है, वो थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं। जैसे माइक का आपने एक 3.8 से समझ लो 4.2 तक लिया, मतलब एवरेज रहा 4 का माइक, ठीक है। कभी ये नहीं सोचना 2.7 का भी डाल दो या 5 का भी डाल दो, इतना डिफरेंस नहीं रखना। इतना डिफरेंस रखेगा तो Shade Variation आएगा। तो इसका एक रेंज रखना, 0.4 वाले ऊपर नीचे रखो, उससे ज़्यादा फर्क मत रखो। उसके बाद देखो low TPI yarn should not pass with material, ठीक है। लो TPI yarn कभी कभी देखना, लो TPI yarn कोन का अंदर आएगा ना पूरा मतलब चमकेगा, पूरा अलग टाइप का दिखेगा। तो वो लो TPI वाला रहेगा तो डाई ज़्यादा खींचेगा क्योंकि पूरा सॉफ्ट रहता है वो। ऐसे लो TPI yarn भी इसमें नहीं रखना। लो TPI है तो बॉबिन इसको साफ कर दो चलेगा, या सेकंड क्वालिटी में दे दो, लेकिन फर्स्ट क्वालिटी में नहीं देना। और देखो ये जो बताया था आपको अभी, imported cottons should not mix with Indian cotton, ये बताया ना, इंडियन cotton के साथ बिल्कुल इम्पोर्टेड cotton मिक्सअप नहीं करना। उसके बाद देखो each and every cone should pass through YCP and UV light. इसका क्या मतलब, देखो अपना जितना autoconer से कोन आता है गाड़ी में सजा के रखिए, सबसे पहले यूवी लाइट में चेक करिए। यूवी लाइट में, अल्ट्रा वायलेट लाइट में ऐसे कोई Shade Variation होगा क्लियर दिखेगा, क्लियर दिखेगा। इसको अलग कर दीजिए, बिल्कुल मत भेजिए। चाहे तुम्हारा 100 में से 10 आए, 20 आए, 50 आए, Shade Variation कोन बिल्कुल फाइनल पैकिंग में मत भेजिए। उसके बाद YCP कीजिए। आपको मालूम होना चाहिए, जैसे अपना कपड़ा में थोड़ा बहुत दाग रहता है ना, थोड़ा बहुत इसको पानी से साफ करते हैं वो दाग भी मिट जाता है। ऐसे ही समझ लो कभी कभी Shade Variation आता है बिल्कुल हल्का फुल्का ना के बराबर, आप YCP कर दोगे उसका अंदर मॉइस्चर जाएगा, थोड़ा गीलापन होगा, उस ट्यूब में वो कोन पकेगा तो उसका अंदर Shade Variation कभी कभी हल्का फुल्का है, ख़त्म हो जाता है। और इसीलिए आप हर कोन यूवी लाइट में पास कराना, छाटने के लिए, ख़राब कोन हटाने के लिए, वो YCP भी मस्ट करना। Colour coding in every department must, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कलर कोडिंग समझ लो आपकी मतलब एक कार्डेड प्रोसेस चल रहा है, ये कोम्ड प्रोसेस चल रहा है। तो इसमें जो सेग्रीगेशन है, चाहे carding का डिब्बा है, यूनिलैब का स्पूल है, कुंबर का डिब्बा है, ड्राफेम का डिब्बा है, और सिंपलेस का बॉबिन है, ringframe का बॉबिन, autoconer का कोन ट्यूब, बिल्कुल सेपरेट पूरा चार्ट बढ़ा के डिस्प्ले बोर्ड में लगा दे। जैसे डिस्प्ले बोर्ड खाते डिपार्टमेंट में रहता है, कार्डेड में ये डिब्बा लगेगा, ये बॉबिन लगेगा, कोन में लगेगा, सब कुछ जानकारी दे दो ताकि कोई मिक्सअप ना हो। Colour coding must. उसके बाद देखो, if shade variation found material must segregated. अगर आपकी Shade Variation आता भी है तो मटेरियल इसको अलग से सेग्रीगेट करना पड़ेगा आपको, नहीं तो वो बीमारी बढ़ता रहेगा। Every new lot must make a cloth for shade checking. आपकी कोई भी नया लॉट जैसे चालू हुआ तो क्या करना, उसका एक छोटा सा कपड़ा बनाने का, जैसे 24 कोन दे दिया नीटिंग में, वो बना दिया। ये कपड़ा क्या करोगे, इसको चेक करना शेड, ठीक है, शेड चेक करना। शेड ओके हो तो लॉट तो चालू रहने देना, नहीं तो शेड गड़बड़ आएगा तो दिक्कत जाएगा। If shade variation found fabric may wash to see shade variation problem. या अगर शेड आता है हल्का फुल्का, इसको क्या करता है, हर मिल में एक वॉशिंग मशीन रखता है, उसमें आप कपड़ा धुला सकते हो, धुला के सुखा देने का। अगर हल्का फुल्का Shade Variation होता है तो कभी कभी धोने के बाद वो मिट जाता है, तो वो कोई इतना इम्पोर्टेंट नहीं रहता। अगर मिट गया तो ठीक है, हल्का फुल्का आएगा चलेगा। तो ये चेक होना ज़रूरी है, चेक नहीं करेगा तो दिक्कत जाएगा। आज का Shade Variation का टॉपिक मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। Thank you.